Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं hockey से रिलेटेड उसके रूल्स, मेजरमेंट्स एंड अंतर्राष्ट्रीय संगठन से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आज मैं बताने वाली हूँ, जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है एंड हंड्रेड से ज्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज क्वेश्चन के भी हैं और चैप्टर वाइज एमसीक्यूज का प्रैक्टिस भी कराया गया है दोस्तों। तो बने रहिए मेरे चैनल पे डेली बेसिस पे। तो चलिए चलते हैं आज के इस वीडियो पर कि कौन-कौन से क्वेश्चन हैं, तो अपना स्कोर आप चेक कीजिए। क्वेश्चन है दोस्तों कि पेनाल्टी स्पॉट गोल लाइन से कितनी दूरी पर होता है। तो दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि पेनाल्टी स्पॉट जो है वह गोल लाइन से सात गज की दूरी पर होता है। कितने गज की? सात गज की। यानी यहाँ पे मीटर में दिया है तो कितना हो जाएगा, आपको कंफ्यूजन गज और मीटर में नहीं होना है। सात गज की दूरी पर होता है, अगर मीटर में दे देगा तो छह दशमलव चार जीरो मीटर में हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, पेनाल्टी स्पॉट का डायमीटर कितना होता है, तो डायमीटर छह इंच होता है दोस्तों, और ये इसको हम मिलीमीटर में कन्वर्ट करेंगे, यहाँ पे मिलीमीटर में दिया है तो एक सौ पचपन मिलीमीटर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, hockey के कोनों पर लगने वाले झंडों की ऊंचाई कितनी होती है, तो एक सौ बीस से एक सौ पचास सेंटीमीटर, यानी कि एक दशमलव दो जीरो से एक दशमलव पांच जीरो मीटर। नेक्स्ट है दोस्तों, गोलकीपर अपने प्रोटेक्टिव हेड गियर के साथ मैदान में कहां तक जा सकता है, तो कहां तक जा सकता है दोस्तों, तो वह तेईस मीटर, यानी कि जो पच्चीस यार्ड लाइन होता है उसी को मीटर में हम कहेंगे तो वो तेईस मीटर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों, hockey के मैदान में जब खिलाड़ी को सब्स्टिट्यूट करते हैं तो सेंटर लाइन से कितनी दूरी तक खिलाड़ी को सब्स्टिट्यूट कर सक किया जाता है, तो तो कितने मीटर दूरी पर, तीन मीटर दूरी पर। नेक्स्ट दोस्तों, बूली का प्रयोग किस खेल में किया जाता है, तो बूली का प्रयोग जैसा कि आप सबको पता है hockey में किया जाता है और यह क्वेश्चन बार बार पूछा भी जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, बूली गोल लाइन से कम से कम कितनी दूरी से की दी जाती है, तो यह बूली जो है गोल लाइन से पंद्रह मीटर की दूरी पर दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, यदि hockey में खेलते समय शूटिंग सर्कल के अंदर डिफेंडर के पैर पर बॉल लग जाती है तो रेफरी का निर्णय क्या होगा? जो हमारा डी है यानी शूटिंग सर्कल है जहां से गोल किया जाता है, अगर उसके अंदर से किसी के पैर में बॉल लग जाती है डिफेंडर के पैर पर, तो रेफरी का निर्णय होगा पेनाल्टी कॉर्नर। रेफरी क्या निर्णय देगा? Penalty corner. जो पेनाल्टी कॉर्नर कहाँ से दिया जाता है, जो गोल पोस्ट होता है उसके बगल में उसी पे इंड लाइन पर बना होता है पेनाल्टी कॉर्नर, जो दस मीटर की दूरी पर होता है।
नेक्स्ट दोस्तों तेईस मीटर रेखा यानी कि जो पच्चीस यार्ड लाइन होता है, यार्ड में यानी गज में कहेंगे तो पच्चीस यार्ड और मीटर में कहेंगे तो तेईस मीटर, ये ध्यान में दीजिएगा। तो तेईस मीटर रेखा से बाहर यदि hockey में खेलते समय किसी भी खिलाड़ी के पैर में बाल लग जाती है तो रेफरी का निर्णय क्या होगा? तो तेईस मीटर से बाहर किसी खिलाड़ी को यदि पैर में बाल लग जाती है तो उसको फ्री हिट दिया जाता है। क्या दिया जाता है? रेफरी क्या देता है? फ्री हिट देता है। नेक्स्ट दोस्तों, फीह इंटरनेशनल hockey फेडरेशन का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? तो स्विट्जरलैंड में है। और इसकी स्थापना कब हुआ था? सात जनवरी 1924 ब्रुसेल्स बेल्जियम में। और वर्तमान अध्यक्ष है नरेंद्र ध्रुव बत्रा। नेक्स्ट दोस्तों, hockey का भार कितना होता है? तो hockey का भार होता है 623 से 737 ग्राम होता है, ठीक है। और hockey के बॉल का भार कितना होता है दोस्तों? hockey के बॉल का भार एक सौ छप्पन से एक सौ तिरसठ ग्राम होता है।
नेक्स्ट है, hockey बॉल की परिधि कितनी होती है? तो इसकी परिधि जो होती है 224 से 235 एम यानी मिलीमीटर होता है, यानी कि 2.24 से 2.35 सेंटीमीटर, यानी कि 9 इंच।
नेक्स्ट दोस्तों, जेब्रा लाइन जो डॉटेड लाइन होता है शूटिंग सर्कल के बाद, शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? तो hockey में किया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, hockey में जो डॉटेड सर्कल होता है, जो डॉटेड लाइन होता है, यानी जैसे जेब्रा लाइन भी बोला जाता है, जो चिन्हित निशान होता है, तो उस कितना का होता है दोस्तों? जो चिन्हित निशान होता है जेब्रा लाइन का, जो डॉटेड लाइन होता है वो तीस सेंटीमीटर चौड़ा होता है। नेक्स्ट दोस्तों कि hockey में डॉटेड सर्कल जो डॉटेड डॉटेड जो सर्कल होता है जेब्रा लाइन में, जो गैप होता है उसकी माप कितनी होती है? तो जो गैपिंग होता है दो दो डॉटेड लाइन के बीच में, तो वो तीन मीटर का होता है। नेक्स्ट hockey में गोल पोस्ट से पेनाल्टी कॉर्नर अट्रैक्ट मार्क कितनी दूरी पर होती है? तो गोल पोस्ट जैसा कि है उसके बगल में पेनाल्टी कॉर्नर अट्रैक्ट मार्क दिया जाता है, तो वो दस मीटर की दूरी पर होता है, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों, hockey में रेफरी द्वारा खेल के दौरान कितने कार्ड का प्रयोग किया जाता है? तो तीन कार्ड का, तीन प्रकार के कार्ड का प्रयोग किया जाता है। कौन कौन से? Green, yellow and red. Next question है, रेफरी द्वारा खेल के दौरान हरा कार्ड दिखाने पर खिलाड़ी को कितने समय तक मैदान से बाहर रखा जाता है? तो हरा कार्ड दिखाने पर दो मिनट बाहर रखा जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, रेफरी द्वारा खेल के दौरान पीला कार्ड दिखाने पर खिलाड़ी को कितने समय के लिए मैदान से बाहर रखा जाता है? तो पांच मिनट बाहर रखा जाता है। ध्यान रखिएगा, हरा कार्ड दिखाने पर दो मिनट और पीला कार्ड दिखाने पर पांच मिनट।
नेक्स्ट दोस्तों, रेफरी द्वारा खेल के दौरान लाल कार्ड दिखाने पर खिलाड़ी को क्या सजा मिलती है? तो उसे टूर्नामेंट से बाहर कर दिया जाता है सीधे, यानी खेल से बाहर। नेक्स्ट है, hockey गोल पोस्ट नेट के खानों की माप अधिकतम कितनी होती है? जो नेट के खाने होती है पैंतालीस एम का वर्ग होता है। जैसे दोस्तों, hockey मैच को प्रारंभ करने के लिए कम से कम कितने खिलाड़ी मैदान में होने चाहिए? तो सात प्लेयर होना चाहिए। कितने प्लेयर होना चाहिए? सात प्लेयर। नेक्स्ट है, यदि शूटिंग सर्कल के अंदर जानबूझकर कोई खतरनाक फाउल होता है तो रेफरी द्वारा क्या निर्णय लिया जाता है? तो उसको पेनाल्टी स्ट्रोक दिया जाता है। जैसे कि दोस्तों, पेनाल्टी कॉर्नर और पेनाल्टी स्ट्रोक में क्या अंतर है? जब शूटिंग सर्कल के अंदर डिफेंडर के पैर पर बॉल लग जाती है तो रेफरी उसको पेनाल्टी कॉर्नर देता है, और जब शूटिंग सर्कल के अंदर कोई खतरनाक फाउल होता है जानबूझकर या बहुत खतरनाक होता है तो उसको पेनाल्टी स्ट्रोक अपोनेंट प्लेयर को दिया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, hockey में पेनाल्टी स्ट्रोक के लिए निम्न में से किस स्किल का प्रयोग नहीं कर सकते? तो पेनाल्टी स्ट्रोक करते समय दोस्तों वह किस स्किल का प्रयोग नहीं कर सकता है? तो वह हिट नहीं कर सकता है पेनाल्टी स्ट्रोक के समय। पुश भी कर सकता है, फ्लिक कर सकता है, स्कूप कर सकता है, बट हिट नहीं कर सकता, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट दोस्तों, यदि मैच टाई रहता है तो कितने पेनाल्टी शूट आउट दिए जाते हैं? यदि मैच, मैच टाई हो जाता है, दोनों का बराबर होता है, तो दोनों टीमों को पांच पांच पेनाल्टी स्ट्रोक शूट आउट दिया जाता है, पेनाल्टी शूट आउट दिया जाता है, यानी पांच पांच चांस दिया जाता है। और उसमें भी यदि जो ज्यादा गोल करता है उसको विजेता घोषित किया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, पेनाल्टी शूट आउट के दौरान जब अट्रैकर बॉल लेकर चलता है तो कितने समय के दौरान उसको गोल करना होता है? तो पेनाल्टी शूट आउट जो पांच पांच दिया जाता है तो उसको आठ सेकेंड के अंदर गोलकीपर को बीट करते हुए गोल करना होता है। नेक्स्ट दोस्तों, पेनाल्टी शूट आउट के दौरान अट्रैकर गोल करने के लिए बॉल को कहां से लेकर जाता है? तो वो 25 मीटर से लेकर चलेगा और आठ सेकेंड के अंदर गोलकीपर को गोल बीट करते हुए गोल करना होता है। नेक्स्ट दोस्तों, यदि पेनाल्टी शूट आउट के बाद अभी मैच टाई रहता है तो उसके लिए कौन सी प्रक्रिया प्रारंभ की जाती है? दोस्तों, यदि आप बाई यानी टाई हुआ तो पेनाल्टी शूट आउट पांच पांच दिया गया, उसके बाद भी टाई होता है तो उसको सडन डेथ दिया जाता है, सडन डेथ की प्रक्रिया होती है। नेक्स्ट दोस्तों, hockey में बॉल जमीन से छूते हुए जाती है तथा बॉल खिलाड़ी के hockey से चिपके हुए तथा घसीटते हुए गति करे तो इसे हम क्या कहते हैं? तो इसको हम कहते हैं पुश। जैसे कि पुश किया जाता है, पुश पास, यानी कि पुश करके एक दूसरे खिलाड़ी को पास दिया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, यदि hockey में बॉल कुछ दूरी तक घसीटते हुए जाए और बॉल जमीन से ऊपर जाती है तो इसको हम फ्लिक कहते हैं, ठीक है। तो पुश से थोड़ा सा ऊपर उठकर जाती है फ्लिक में। जैसे दोस्तों, यदि hockey स्टिक स्विंग करती हुई आती है और बॉल को स्ट्रिक करती है, इस कौशल को हम कहते हैं हिट। इस कौशल को हम क्या कहते हैं?
हिट। नेक्स्ट दोस्तों, यदि hockey के हेड को बाल के नीचे रखा जाता है, जो hockey का घुमा हुआ सिरा होता है वो बाल के नीचे रखा जाता है, जैसे कि बाल को एकदम ऊपर उठाया जाता है, उठाया जा सके तथा बाल जमीन को छोड़कर ऊपर हवा में जाती है, तो इस कौशल को हम कहते हैं स्कूप। इस कौशल को हम क्या कहते हैं दोस्तों? स्कूप कहते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, बत्तीस क्वेश्चन आज के लिए। नेक्स्ट वीडियो में और क्वेश्चन होगा दोस्तों। अभी दो तीन वीडियो आपके hockey पर ही चलेंगे, उसके बाद आपका बैडमिंटन, फुटबॉल और जितने भी खेल है उस सबके चलेंगे। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, कहाँ पे मिस्टेक है, जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर भी किया कीजिए और डेली बेसिस पे बेहतरीन तैयारी के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।